अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। E S R kya hota hai, E S R blood test क्यों किया जाता है, E S R blood test की नॉर्मल रेंज कितनी होती है, E S R अगर आपका बढ़ा हुआ है तो आपको क्या करना चाहिए और अगर आपका E S R कम है तो आपको क्या हो सकता है, ये सारी बातें इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के बटन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए चलते हैं टॉपिक की तरफ। E S R erythrocyte sedimentation rate भी इसको कहते हैं या फिर सिड रेट भी कहते हैं। इसमें आपके जो एरिथ्रोसाइट्स होते हैं, जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं, उनको देखा जाता है कि वो कितनी देर में सेटल हो रहे हैं। होता क्या है कि आपके बाजू से एक सैंपल लिया जाता है, ब्लड सैंपल, और उसको एक स्पेसिफिक ट्यूब के अंदर डाला जाता है, जिसकी पिक्चर मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। इस ट्यूब के अंदर डाल के इसमें मुख्तलिफ नंबरिंग होती है, रीडिंग होती है इसके ऊपर। इसके अंदर डाल के एक घंटे के लिए आपका जो ब्लड सैंपल लिया जाता है उसे छोड़ दिया जाता है। एक घंटे में देखा जाता है कि जो आपके एरिथ्रोसाइट्स हैं, जो E S R है, जो सिड रेट है, वो कितनी देर में सेटल हो रहा है। अमूमन जो आपका एरिथ्रोसाइट्स होते हैं वो बहुत जो है वो आराम आराम से सेटल होते हैं, लेकिन अगर बहुत जल्दी सेटल हो जाते हैं, बहुत नी, जल्दी नीचे आ जाते हैं और आके नीचे बैठ जाते हैं और ऊपर आपको प्लाज्मा नज़र आता है, तो वो जो प्लाज्मा होता है वहाँ से फिर आपके जो एरिथ्रोसाइट्स होते हैं, सेडिमेंटेशन रेट होता है, वहाँ से उसको निकाला जाता है, जो कि आपकी रिपोर्ट के ऊपर आपको नज़र आता है कि आपका ई एस आर चालीस है, आपका ई एस आर तीस है, आपका ई एस आर बीस है, तो इसे ई एस आर कहते हैं। E S R की नॉर्मल रेंज क्या है, तो ये मुख्तलिफ लेबॉर्ट्रीज़ में मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन जो मर्दों के अंदर होती है वो ज़ीरो से आ, लेके बाईस मिलीमीटर पर आवर हो सकती है। इसी तरह ख़वातीन में ज़ीरो से लेके उनतीस मिलीमीटर पर आवर हो सकती है। आप अपनी रिपोर्ट के ऊपर देख सकते हैं, हो सकता है कि आपकी लेबॉर्ट्री में थोड़ा बहुत मुख्तलिफ हो सकता है। बहरहाल इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है वो इतनी होती है। ये टेस्ट क्यों किया जाता है, तो ये टेस्ट मुख्तलिफ कंडीशन में किया जा सकता है। जैसे अगर आपको फीवर है तो आपका डॉक्टर आपको लिख के दे सकता है, आपको हेडेक है तो आपका डॉक्टर लिख के दे सकता है, जॉइंट पेन है तो लिख के दे सकता है, अगर आपको गाउट है तो आपका डॉक्टर जो है वो ई एस आर लिख के दे सकता है, अगर आपको आर्थराइटिस है तो आपका डॉक्टर लिख के दे सकता है, यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है तो लिख के दे सकता है, आपको एनीमिया है तो लिख के दे सकता है। इसी तरह अगर आपको कोई चोट लगी है, कोई इंजरी हुई है तो भी आपका डॉक्टर, या कोई एक्सीडेंट हुआ है तब भी आपका डॉक्टर ये जो ई एस आर है ये लिख के दे सकता है। ई एस आर अगर बढ़ा हुआ हो तो क्या हो सकता है, तो जब आपकी बॉडी के अंदर ई एस आर बढ़ा होता है तो it means कि आपकी बॉडी के अंदर कोई ना कोई इन्फ्लामेशन चल रही है, कोई इन्फ्लामेटरी डिजीज़ चल रही है, यानी सोजिश हुई है आपकी बॉडी के अंदर।
अच्छा, ये जो एक टेस्ट होता है, क्या ये डायग्नोज बना लेता है कि आपकी बॉडी के अंदर फलां बीमारी है? ऐसा नहीं होता है। ये एक नॉन स्पेसिफिक टेस्ट है। मतलब ये है कि ये डायग्नोज नहीं बनाता, लेकिन डायग्नोज बनाने में मदद करता है कि आपके साथ प्रॉब्लम क्या चल रही है, आप जिस बीमारी में गए हैं वो सारी चीज़ें देख के उसके बाद फिर डायग्नोज बनाई जाती है। ये जो टेस्ट है ये इंडिकेट करता है कि आपकी बॉडी के अंदर something is going on, something is happening, कि आपकी बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं कोई इन्फ्लामेशन चल रही है और आपको फर्दर इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है, फर्दर टेस्ट कराने की ज़रूरत है, तब आपका डायग्नोज बनाया जा सकता है। बट बॉटम लाइन ये है कि अगर आपका E S R बढ़ा हुआ है, it means कि आपकी बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं इन्फ्लामेशन हुई हुई है और आपको अपने मज़ीद टेस्ट करवाने चाहिए। बट कुछ कंडीशन में आपका E S R थोड़ा बहुत बड़ा हो सकता है, जैसे ख़वातीन है, ख़वातीन में पीरियड आएंगे तो उनका E S R थोड़ा बहुत बढ़ा हुआ मिल सकता है। इसी तरह प्रेगनेंसी में E S R ज़्यादा हो सकता है। इसी तरह बर्थ कंट्रोलर जो पिल्स होती हैं, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स जब आप ले रही होती हैं, वक्फे की टेबलेट, उसमें भी थोड़ा बहुत बड़ा हो सकता है। इसी तरह एस्प्रिन वगैरह ले रही है, बाज़ दफ़ा मल्टी विटामिन अगर कोई ले रहा है उससे भी थोड़ा बहुत बड़ा आ सकता है। और बाज़ दफ़ा जब आपको थोड़ी बहुत चोट लगती है, कोई इंजरी हो गई, कोई एक्सीडेंट हो गया, तो उसमें भी आपका E S R बढ़ा हुआ मिल सकता है। बट अगर आपका E S R बढ़ा हुआ है, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि जिसमें हम कौन सी डाइट लें, कौन सा खाना खाएं, तो इसमें किसी डाइट खाने की ज़रूरत नहीं। ये एक नॉन स्पेसिफिक टेस्ट है। इसके लिए सिर्फ आपको अपने डॉक्टर के पास जाके अपनी फर्दर जो है टेस्ट करवाने चाहिए कि आपके साथ प्रॉब्लम क्या चल रहा है, तब आपको इसकी मेडिसिन या फिर जो भी आपको डॉक्टर बताएगा वो आपको करना चाहिए। बट ये जो टेस्ट है इसका मतलब एक ही है कि आपकी बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं कोई सोजिश हुई हुई है। बाज़ दफ़ा जो जो हार्ट के पेशेंट होते हैं, कैंसर के पेशेंट होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा होता है, जैसे साठ सत्तर होता है, ठीक है। सो खैर ये एक अलग बात है। और अगर ये कम आ रहा है, कम दिखा रहा है, तो इसका मतलब होता है कि आपके अंदर कोई ब्लड डिसऑर्डर चल रहा है। बहरहाल अगर आपका जो E S R है वो बढ़ा हुआ है तो आप अपने डॉक्टर से मिलिए और मज़ीद टेस्ट करवाइए। होप सो कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।